नील ने विकी को कहा जोरू का गुलाम। तहलका ने जताई नील की बात पर सहमति।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
बात हो रही है Bigg Boss 17 की, जहां के एपिसोड के दौरान देखने को मिला कि किस तरीके से यहां पर तहलका जो है वो नील के साथ बैठे होते हैं, जहां पर तहलका जो है अनुराग वाली बात नील को बताते हैं और कहते हैं कि किस तरीके से Aishwarya ने उसे गाली दी, दोगला कहा और फिर वो आकर हम सबसे कह रहा था ऐसा कैसे चलेगा भैया। तभी यहाँ पर नील जो है वो तहलका को समझाते हुए कहते हैं कि देखो, आपको किसी दूसरे की बातों में नहीं आना चाहिए, वो ऐसा ही है, अनुराग इधर की बात उधर करता है और यहाँ पर सबको लड़वाता रहता है। यही नहीं, यहाँ पर अनुराग के साथ साथ बातचीत में लपेटे में आ जाते हैं अंकिता के पति VickyJain जी। हाँ, यहाँ पर आपको तो पता ही है कि नील जो है उनकी विकी और अंकिता के साथ क्या दुश्मनी है। वैसे यहाँ पर नील जो है वो निशाना साधते हुए विकी के बारे में तहलका से कहते हैं कि इन सब की शुरुआत विकी ने ही की थी, यानी कि घर में इधर की बात उधर करना, लड़ाई लगवाना, आग लगवाना, ये सब विकी ही करता है और विकी जो है वो अपनी वाइफ के पल्लू में छुप कर बैठा है। और साथ ही साथ नील साफ शब्दों में कह दिया कि विकी जोरू का गुलाम है। अब देखना दिलचस्प होगा क्या होगा जब विकी को नील के इस स्टेटमेंट के बारे में पता चलेगा। Bigg Boss 17 से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिएगा।